हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी। चलिए इस वीडियो में हम समझेंगे कक्षा आठ की वर्कशीट नंबर 22, जो कि 5 अक्टूबर 2021 की वर्कशीट है और आज का विषय है बच्चों हिंदी, और इसमें हम पढ़ने वाले हैं कबीर की साखियाँ। तो चलिए शुरू करते हैं। प्यारे बच्चों, आपकी पाठ्य पुस्तक वसंत के पाठों पर आधारित इन कार्यपत्रकों के माध्यम से आपसे विभिन्न पाठों पर चर्चा की जा रही है। आइए इसी क्रम में आज कबीर दास जी रचित कुछ साखियाँ साखियों पर चर्चा करते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम इन्हें पढ़ लेते हैं। जाति ना पूछो साधु की, पूछ लीजिए ज्ञान, मोल करो तलवार का, पड़ा रहन दो म्यान। अब इस जो पंक्ति है, ये जो साखी है, इसका मतलब क्या है, ये यहाँ समझाया हुआ है, इसे समझ लेते हैं। कबीर दास अपनी इस साखी के माध्यम से कह रहे हैं कि जिस प्रकार म्यान के बजाय तलवार या तलवार की धार को महत्ता या वरीयता दी जाती है, ठीक उसी प्रकार साधु या सज्जन पुरुष की जाति या धर्म के बजाय उसके ज्ञान को प्राथमिकता देनी चाहिए। तो देखो यहाँ पे क्या समझाया जा रहा है कि हमें अगर कोई सज्जन पुरुष है तो ये नहीं देखना चाहिए कि वो किस धर्म से है, किस जाति से है, बल्कि उसमें जो ज्ञान है हमें वो देखना चाहिए, उसको प्राथमिकता देनी चाहिए और उससे ज्ञान, उसके ज्ञान से हम क्या सीख सकते हैं, हमें वो सीखना चाहिए। जैसे कि तलवार में इम्पॉर्टेंट क्या है कि उसकी धार कैसी है, तलवार हमारे कितने काम आ सकती है। अब तलवार किस म्यान में रखी है वो हमारे लिए इम्पॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। चलो अब दूसरी साखी पढ़ते हैं। आवत गारी एक है, उल्टन कोई उल्टन होई अनेक, कह कबीर नहीं उलटिए वहीं एक की एक। तो इस साखी का जो मतलब है, इस साखी के माध्यम से कबीर दास कहना चाहते हैं कि किसी व्यक्ति के गाली, अपशब्द या कटु शब्द यानी कि कड़वे जो वचन हैं के जवाब में गाली, अपशब्द या कटु वचन नहीं कहना चाहिए। यानी अगर आपको कोई गाली दे रहा है, आपको कोई बुरा भला कह रहा है, तो ज़रूरी नहीं है कि आप भी उसे गाली ही दें या आप भी उसे कुछ उल्टा सीधा ही कहें। ऐसा करने पर वह व्यक्ति फिर से अनेक प्रकार के अपशब्द कहेगा, अर्थात ऐसे में संयम से काम लेना चाहिए। यानी कि देखो, अगर आपको कोई गाली दे रहा है या बुरा भला कहा कह रहा है और आप भी उसके साथ फिर वैसा व्यवहार करेंगे तो सामने से वो और ज़्यादा वो व्यवहार करेगा। तो ऐसे में हमें ऐसा व्यवहार बिल्कुल नहीं करना चाहिए, संयम से काम लेना चाहिए। गाली या अपशब्द के जवाब में गाली या अपशब्द कभी भी नहीं कहना चाहिए, ठीक है।
अब यहाँ पे हमें कुछ शब्द दे रखे हैं जिनका मतलब समझ लेते हैं। साध मतलब साधु या सज्जन, मोल मतलब कीमत या सम्मान, म्यान का मतलब होता है तलवार रखने का जो उसका कवर होता है, गारी का मतलब है गाली या अपशब्द, फिर है उल्टन का मतलब है जवाब देने पर। ठीक है, अब चलो इसके आधार पर यहाँ पे हमें कुछ प्रश्न दे रखे हैं, उनके आंसर लिखेंगे। आशा है आपने इन पंक्तियों के भावार्थ को समझ लिया होगा। आइए इन्हीं पंक्तियों पर आधारित कुछ प्रश्नों के उत्तर खोजते और लिखते हैं। पहला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा साधु शब्द का पर्यायवाची नहीं है? तो साधु शब्द का मतलब सज्जन भी होता है, भद्र भी होता है, सभ्य भी होता है, बस गगन नहीं होता है। तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन ख। दूसरा प्रश्न है कि निम्न में से अनेक का विलोम शब्द छांटिए। तो अन, अनेक का विलोम शब्द है एक, ऑप्शन का। तीसरा प्रश्न है कि कबीर दास जी के अनुसार सज्जन पुरुष की पहचान किस तरह की जानी चाहिए? तो चलिए इसका आंसर हम लिखते हैं। तो देखिए आप तीसरे प्रश्न के आंसर में लिखेंगे कि कबीर दास जी के अनुसार सज्जन पुरुष की पहचान उसके ज्ञान से करनी चाहिए। ठीक है बच्चों, अब इसके बाद हम देखेंगे चौथा प्रश्न जिसमें पूछ रखा है तलवार और मयान में से कबीर दास मयान को महत्वपूर्ण क्यों नहीं मानते? चलिए इसका आंसर लिखते हैं। तो बच्चों फोर्थ क्वेश्चन के आंसर में आप लिखेंगे तलवार और मयान में से कबीर दास ने मयान को महत्वपूर्ण माना क्योंकि युद्ध में तलवार ही काम आती है, ना कि मयान। ठीक है, अब हम देखते हैं हमारा आखिरी प्रश्न जो कि है पांचवा प्रश्न, जिसमें हमसे पूछा है किसी के द्वारा गाली या अपशब्द देते समय कबीर दास संयम रखने की बात क्यों कहते हैं? चलिए इसका आंसर लिखते हैं। तो बच्चों पांचवें प्रश्न का आप आंसर लिखेंगे, किसी व्यक्ति के गाली, अपशब्द या कटु वचन के जवाब में गाली, अपशब्द या कटु वचन नहीं कहना चाहिए। ऐसा करने पर वह व्यक्ति फिर से अनेक प्रकार के अपशब्द कहेगा, अर्थात ऐसे में संयम से काम लेना चाहिए। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक है पांचवें प्रश्न का आंसर। ठीक है, अब इसके बाद हमें गतिविधि दे रखी है जिसमें कह रखा है कि उपयुक्त साखियों में आपको कौन सी बात सबसे ज़्यादा अच्छी लगी और क्यों, अनुच्छेद के रूप में अपने विचार लिखिए। तो चलिए इसका आंसर लिखते हैं। तो इसका आप आंसर लिखेंगे कि कबीर दास जी ने कहा कि साधु के धर्म या जाति पर हमें ध्यान ना देकर उनके ज्ञान पर ध्यान देना चाहिए। यही बात मुझे सबसे अच्छी लगी। तो बच्चों ये थी आज की हमारी हिंदी की वर्कशीट। आई होप आपको ये वर्कशीट बहुत अच्छे से समझ में आ चुकी होगी। एंड अगर आपको इस वीडियो को आप पसंद करते हैं तो उसको प्लीज़ लाइक कर दें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। एंड इन केस अगर आपका कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, या इस वीडियो के बारे में कोई फीडबैक देना है तो वो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाके बता सकते हैं। Thank you.